नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News और मैं हूं आपके साथ आभा। फास्टैग के बारे में जानिए वो सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं। 1 दिसंबर 2019 से पूरे देश में लागू हो जाएगी फास्टैग स्कीम। केंद्र सरकार ने वन नेशन वन फास्टैग स्कीम की शुरुआत कर दी है। ये स्कीम 1 दिसंबर 2019 से पूरे देश में लागू हो जाएगी। ये स्कीम लागू होने के बाद पूरे देश में कोई भी वाहन बिना कैश में टोल दिए कहीं भी ट्रैवल कर सकेगा। सरकार लगातार कैशलेस सिस्टम को बढ़ावा दे रही है और ट्रांसपोर्ट सेक्टर में फास्टैग इसका सबसे बड़ा उदाहरण है। अभी देश में राष्ट्रीय राजमार्गों पर कुल 527 टोल प्लाजा हैं, जिनमें से 380 टोल प्लाजा की सभी लेन फास्टैग से लैस हो गई है। बाकी लेनों को भी फास्टैग से लैस किया जा रहा है। 1 दिसंबर से देश के सभी टोल प्लाजा पर ऐसी व्यवस्था हो जाएगी। केवाईसी के लिए ज़रूरी आईडी प्रूफ जैसे कि PAN card, Aadhaar card, driving licence देने के बाद आपका फास्टैग अकाउंट बन जाता है। इसके लिए पासपोर्ट साइज की एक फ़ोटो की भी ज़रूरत होती है। फास्टैग को सभी टोल प्लाजा और कुछ बैंकों से ऑनलाइन खरीदा जा सकता है। इसके अलावा आप टोल प्लाजा को अमेजन इंडिया से भी खरीद सकते हैं। वन टाइम टैग डिपॉजिट की राशि जमा करके इसे लिया जा सकता है। कार, जीप और वैन के लिए ये दो सौ रुपये, जबकि ट्रक और ट्रैक्टर के लिए ये पाँच सौ रुपये है। फास्टैग को रिचार्ज करने के लिए आप credit card, debit card, RTGS और नेट बैंकिंग का प्रयोग कर सकते हैं। आप अपने फास्टैग खाते में कम से कम सौ रुपये और ज़्यादा से ज़्यादा एक लाख रुपए तक रख सकते हैं। फास्टैग कैसे काम करता है, हम आपको बताते हैं। फास्टैग वाहन के विंडस्क्रीन में लगाया जाता है। इसमें रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन यानी कि आरएफआईडी लगा होता है। इससे जैसे ही आपका वाहन टोल प्लाजा के पास पहुंचता है, वैसे ही सेंसर स्क्रीन पर लगा हुआ फास्टैग सेंस कर लेगा और आपके अकाउंट से पैसे कट जाएंगे। फास्टैग क्या है? फास्टैग एक उपकरण होता है जो वाहन के सामने वाले कांच पर लगाया जाता है और इसमें रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन लगा होता है। जैसे ही आपकी गाड़ी टोल प्लाजा के पास आ जाती है तो टोल प्लाजा पर लगा सेंसर आपके वाहन के विंडस्क्रीन में लगे फास्टैग के संपर्क में आते हैं और आपके फास्टैग अकाउंट से उस टोल प्लाजा पर लगने वाला शुल्क काट देता है और आप बिना वहां रुके अपना प्लाजा टैक्स का भुगतान कर सकते हैं। वाहन में लगा ये टैग आपके प्रीपेड खाते के सक्रिय होते ही अपना कार्य शुरू कर देगा। वहीं जब आपके फास्टैग अकाउंट की राशि खत्म हो जाएगी तो आपको उसे फिर से रिचार्ज करवाना पड़ेगा। फास्टैग की वैधता पाँच साल की होगी, यानी कि पाँच साल के बाद आपको नया फास्टैग अपनी गाड़ी पर लगवाना होगा। फास्टैग के क्या फायदे होंगे बताते हैं।
सड़क एवं परिवहन मंत्रालय ने टोल प्लाजा में टोल टैक्स देने के कारण लगने वाली गाड़ियों की लंबी लाइनों और खुले पैसे होने की समस्या को हल करने के लिए फास्टैग सिस्टम को देश के कई टोल प्लाजा पर शुरू किया है। फास्टैग की मदद से आपका समय बचने के साथ साथ आपके पेट्रोल या फिर डीजल की भी बचत होगी। जब भी आप फास्टैग लगे वाहन से किसी टोल प्लाजा को पार करेंगे तो फास्टैग अकाउंट से आपका शुल्क कटते ही आपके पास एक एसएमएस आ जाएगा। एसएमएस के जरिए आपके फास्टैग अकाउंट से कितनी राशि काटी गई है उसके बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा इस बारे में आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं और अपने आसपास की और भी नई ताज़ा खबरों से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए SBT News और बने रहिए हमारे साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।